टिप नंबर वन, स्क्रबिंग के लिए टमाटर का टुकड़ा लेकर चेहरे पर हल्के हाथों से मसाज करें। चेहरे की सारी गंदगी साफ हो जाएगी। त्वचा को निखारने के लिए स्क्रबिंग बहुत जरूरी है। स्क्रब त्वचा की मृत कोशिकाओं, धूल इत्यादि को हटाकर रोमछिद्रों को बंद होने से रोकता है। टिप नंबर टू, चेहरे की चमक रखे बरकरार। एक चम्मच गुलाब जल और एक चम्मच दूध के मिश्रण में दो तीन बूंद नींबू का रस मिलाकर इसे चेहरे पर लगाने से त्वचा की कोमलता व चमक बनी रहती है। टिप नंबर थ्री, झुर्रियों से छुटकारा पाने के लिए एक चम्मच शहद में कुछ बूंदे नींबू के रस की मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर झुर्रियां नहीं पड़ती है। टिप नंबर फोर, रूखी त्वचा से बचें। नारियल के तेल में शहद और संतरे का रस मिला लें और इसे रूखी, फटी हुई त्वचा पर लगाएं। इस मिश्रण के सूखने के बाद गुनगुने पानी से धो लें और हल्के हाथ से पोंछकर नारियल का तेल या कोई और मॉइस्चराइजर लगा लें। टिप नंबर फाइव, क्लींसिंग के लिए चेहरे से मेकअप को हटाने व धूल मिट्टी से बचाने के लिए क्लींसिंग जरूरी है। इसके लिए चावल के आटे में दही मिलाकर पेस्ट बनाएं और इसे चेहरे एवं गर्दन पर अच्छी तरह मलें। इसके बाद चेहरा धो लें। Tip number six, dark circle से बचें। आंखों के नीचे झुर्रियां व डार्क सर्कल से बचने के लिए बादाम के तेल में शहद मिलाकर लगाएं और इस हल्के हाथों से मलें और धो लें। टिप नंबर सेवन, चमकते हाथ कैसे पाएं? सोने से पहले अपने हाथों और पैरों पर सादे दही की एक पतली परत लगाएं। दही को पाँच से दस मिनट के लिए लगा रहने दें और गुनगुने पानी से धो लें। टिप नंबर एट, तेलिया त्वचा के लिए एक चम्मच नींबू के रस में एक चम्मच गुलाब जल और पिसा हुआ पुदीना मिलाकर एक घंटे तक रखें। फिर इस पैक को चेहरे पर लगाकर 20 मिनट बाद धो लें। इससे चेहरे का चिपचिपापन दूर हो जाएगा। टिप नंबर नाइन, यूं हटाएं चेहरे के दाग धब्बे। चेहरे पर काले दागों को हटाने के लिए टमाटर के रस में रुई भिगोकर दागों पर लगाएं, इससे काले धब्बे साफ हो जाएंगे। टिप नंबर टेन, मुंहासों से पाएं छुटकारा। आलू उबालकर छिलके छील लें और इसके छिलकों को चेहरे पर रगड़े, मुहासे ठीक हो जाएंगे।